Hello friends, very welcome to our channel Preeti singing chef. आज हम आपके लिए बहुत ही टेस्टी भरवा करेले लेके आए हैं। इसमें स्पेशलिटी ये है कि हमने इसको फ्रायर में बनाया है और बहुत कम ऑयल का इसमें हमने यूज़ किया है। एयर फ्रायर में बनाने से आप देख रहे हैं उसका कलर भी वैसे ही रहता है और ऑयल भी बहुत कम जाता है। तो ये बहुत ही हेल्दी चीज़ है। तो एक बार आप ज़रूर इसको ट्राई करके देखिए, एयर फ्रायर में बना के देखिए। यहाँ पे मैंने बहुत ही सॉफ्ट करेले लिए हुए हैं और इसको दो पीस में कट कर दिया है, छील लिया है और उसमें थोड़ा सा सॉल्ट से इसको एक बार वॉश कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने मसाले लिए हैं। आम तौर पे जो हम मसाले लेते हैं, हल्दी, धनिया, मिर्च, नमक, इसमें मैंने थोड़ा सा तिल और सौंफ और भुनी हुई मूंगफली यूज़ की है, कुटी हुई, और आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें हींग भी ऐड कर सकते हैं। और बस हमको अब कुछ नहीं करना, इसका थोड़ा सा हमको स्क्वीज़ करना है करेलों को और उसके बाद हम इसमें ये मसाला स्टफ़ कर देंगे। ये आप देख रहे हैं मैंने इसमें से बीज नहीं निकाले हैं क्योंकि ऐसा मानते हैं कि इसके बीज भी बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं और कम ऑयल में जब हम बना रहे हैं तो उसके बीज भी बहुत ही मुलायम बने रहेंगे, सॉफ्ट बने रहेंगे, कड़े नहीं होंगे। अब यहाँ पे मैंने एयर फ्रायर में इसको रख दिया है और बिल्कुल इसी तरीके से हम और सारे जितने करेले हैं वो हम सब रख देंगे इसमें भर के और ऑयल लगा देंगे बहुत अच्छे से। ये देखिए इसमें थोड़ा सा आप इससे ब्रश से ऑयल लगाएंगे तो ये कम भी लगेगा और पूरे में अच्छे से लग भी जाएगा। और बस ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको एक पूरा नीचे एक ट्रे में रख दिया था। अब क्योंकि मेरे पास अभी और भी रखे हुए हैं करेले, इसलिए मैं इसके ऊपर भी एक ट्रे लगा के और ऊपर भी रख रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी डिश बनने जा रही है एयर फ्रायर में। और इसमें जो मसाले हैं वो भी बिल्कुल भी नहीं जलेंगे क्योंकि हम उसको हीट पे ऑयल मतलब फ्राई नहीं कर रहे हैं। तो ये इसका प्रॉपर जो अरोमा है वो पूरे करेले में बहुत अच्छे से भरा रहेगा। और यहाँ पे ये देखिए मैं ये लगा रही हूँ इसको और मैंने 400 फ़ारेनहाइट पे इसको रखा है 20 मिनट के लिए। और ये देखिए, ये ट्वेंटी मिनट के लिए मैंने इसको रखा और ये इस तरह से हो गया है। ये देखिए, अब मैं इसको पाँच मिनट के लिए और रख दूँगी और पलट के और ये देखिए, ये इतने बढ़िया ये फ्राई मतलब एयर फ्रायर में इतने बढ़िया फ्राई हो चुके हैं और बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो प्लीज़ आप एक बार इसको ज़रूर से बना के देखिए। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी डिश है। और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो thank you friends, thank you for watching my channel.